Hi everyone, welcome to my channel. आज हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का एक और most important topic, activity and activity coefficient. बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन आंसर में ये आता है। पाँच नंबर के क्वेश्चंस में आपका ये जो है टॉपिक आ सकता है। ये इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इससे पहले मैंने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का Debye Huckel Onsager equation, Debye Huckel theory, Debye Huckel limiting law और कई टॉपिक्स डिस्कस कर चुका हूँ। आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के प्लेलिस्ट का लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा और टॉपिक्स का जो है लिंक नीचे भी मिल जाएगा। तो ACTIVITY ACTIVITY COEFFICIENT क्या होता है, इसको किस प्रकार से डिटरमाइन करते हैं, इसको देखेंगे। तो आज हम देखेंगे ACTIVITY AND ACTIVITY COEFFICIENT। तो इसका डेरिवेशन देखने से पहले, इसका जो ACTIVITY ACTIVITY COEFFICIENT का फॉर्मूला निकालने से पहले हम इसका जो है basic introduction और इसका जो है डेफिनेशन देख लेते हैं कि ACTIVITY होता क्या है। तो हमारा ACTIVITY क्या होता है, इसको परिभाषित करने के लिए क्या करते हैं, देखिए ACTIVITY क्या है इसको समझते हैं। If the total concentration, total सांद्रता मतलब if the total concentration B C है and that of the non solvated molecule, ये किसका है, नॉन सॉल्वेटेड मॉलिक्यूल का है, बी अल्फा है, मान लो ए से रिप्रेजेंट करते हैं नॉन सॉल्वेटेड मॉलिक्यूल को, ठीक है। Then the ratio A upon C is known as active fraction, ठीक है। क्या बोलता है कि किसी भी नॉन सॉल्वेटेड मॉलिक्यूल का कंसंट्रेशन सी है और उसका नॉन सॉल्वेटेड मॉलिक्यूल अल्फा का कंसंट्रेशन सी है, तो दोनों का जो भिन्न होता है, दोनों का रेशियो होता है, जो फ्रैक्शन होता है वो ए अपॉन सी होता है, जिसको जो है एक्टिव फ्रैक्शन के एक्टिव फ्रैक्शन कहा जाता है। The effective concentration, या फिर इसको इस प्रकार से भी परिभाषित कर सकते हैं, the active concentration are the are the concentration of the non solvated molecule is known as activity. मतलब इफेक्टिव कंसंट्रेशन मतलब सी, या फिर किसी भी नॉन सॉल्वेटेड मॉलिक्यूल अल्फा का, आ, ये अल्फा है, नॉन सॉल्वेटेड मॉलिक्यूल अल्फा का कंसंट्रेशन सी, दोनों के फ्रैक्शन को जो है हम ACTIVITY कहा जाता है। मतलब ए अपॉन सी जो है इसको जो है ACTIVITY कहा जाता है। This concept was given by G N Lewis 1908 में, 1908 में इसको जो है जी एन लेविस ने प्रदान किया था इस कॉन्सेप्ट को, ठीक है। और ये इसको, इसका क्या है, the term A upon C is term as activity coefficient कहा जाता है ए अपॉन सी को। एंड मतलब यहाँ पे ओनली सी जो है हमारा इसको ACTIVITY कहा जाता है और ए अपॉन सी जो टर्म है हमारा उसको जो है ACTIVITY COEFFICIENT कहा जाता है। And it's usually represent by एफ या गामा से इसको रिप्रेजेंट किया जाता है। तो ACTIVITY बहुत ईजी है। ACTIVITY का परिभाषा आप ऐसे लिख सकते हैं कि कोई भी किसी भी नॉन सॉल्वेटेड मॉलिक्यूल होता है हमारा, उसके जो कंसंट्रेशन सी होता है, दोनों के रेशियो को जो है हमको ACTIVITY कहते हैं। और ACTIVITY COEFFICIENT A upon C जो टर्म होता है हमको उसको ACTIVITY COEFFICIENT कहते हैं और इसको जो है एफ या गामा से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ए अपॉन नहीं C upon A equal to F या गामा से हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं। ये हमारा ACTIVITY का मेन इक्वेशन है, ठीक है। इसको ही अब हम आ, जो है आ, देखते हैं देखते हैं कि ACTIVITY ACTIVITY COEFFICIENT का जो है हमारा डेरिवेशन किस प्रकार है, मैथमेटिकल रूप से इसको किस प्रकार रिप्रेजेंट करते हैं। तो ACTIVITY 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 COEFFICIENT को क्या होता है, mu I equal to mu I zero plus R T ln P I से रिप्रेजेंट करते हैं। जनरली ये जो है हमारा एक इक्वेशन है, इक्वेशन फर्स्ट आप इसको दे सकते हैं, इक्वेशन फर्स्ट दे सकते हैं, ये आपको याद करना पड़ेगा। Mu I equal to mu I zero plus R T ln P P I, इसका जो है एक, एक इक्वेशन है जहाँ पे mu I zero chemical potential of the component at a unit pressure में जो होता है, and mu I equal to mu I plus R T ln, यहाँ पे ये ये एक्चुअली गामा का साइन है, आप इसको सुधार लीजिए किस प्रकार से आप गामा लिखते हैं। तो ये गामा है, गामा आई, गामा हमारा वही है ACTIVITY COEFFICIENT है, तो हम उसको यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं, जहाँ पे एक्स आई जो है, यहाँ पे गामा आई ये जो है मोल फ्रैक्शन, मोल फ्रैक्शन मतलब यहाँ पे ए अपॉन सी है, ठीक है। ये गामा का मतलब मोल फ्रैक्शन है ए अपॉन सी। तो म्यू आई बराबर ये इक्वेशन में जब हम यहाँ पे इसको R T ln P I के जगह रिप्लेस करते हैं गामा आई को, गामा आई को जो जिसका मतलब होता है मोल फ्रैक्शन, तो हमारा जो मेन फार्मूला हो जाता है mu I equal to mu I zero plus R T ln gamma I, gamma I के साथ एफ आई भी जुड़ेगा क्योंकि एक्स, क्योंकि ये एक्स है नहीं है, ये गामा है, गामा और एफ इक्वल टू हमारा हो जाता है ACTIVITY COEFFICIENT, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे देख सकते हैं इसको अल्फ़ा से रिप्रेजेंट करते हैं, तो ये x इंटू एफ आई जो है हमारा इक्वल टू ACTIVITY है जिसको अल्फ़ा से रिप्रेजेंट करते हैं। तो हमारा जनरली जो mu I is equal to mu I zero plus R T ln alpha I होगा, मतलब हमारा अब आ, तो हमारा मतलब ये अल्फ़ा जो है इक्वल टू हमारा ACTIVITY है, ठीक है। ए अपॉन सी बराबर ACTIVITY होता है और ए इक्वल टू हम इसको सी इक्वल टू ACTIVITY से हम रिप्रेजेंट करते हैं। ए अल्फ़ा अपॉन सी को जो है हम ACTIVITY COEFFICIENT कहते हैं, जिसको हम अल्फ़ा से भी रिप्रेजेंट करते हैं। तो मतलब हमारा ये डेरिवेशन है, इस एक्चुअली ये ACTIVITY COEFFICIENT का हमारा मेन फार्मूला है जिसको हम निकालते हैं। ACTIVITY ACTIVITY COEFFICIENT, ACTIVITY हमने समझ लिया, उसका आप जनरल सा डेफिनेशन दे सकते हैं, समझा सकते हैं। उसके बाद ये इस फार्मूला में हमको जो है पी आई के जगह जो है गामा आई को रख के उसके बाद गामा और एफ दोनों का मतलब ही हमारा होता है ACTIVITY, तो दोनों के इंटू करेंगे, उसके जगह हम अल्फ़ा लेंगे तो हमारा मेन फार्मूला निकलेगा। ये एक्चुअली यूजली डेरिवेशन है हमारा।
तो मेन फार्मूला हमारा ACTIVITY COEFFICIENT का mu I equal to mu I, mu I equal to mu I zero plus R T ln A I है, ये मेन फार्मूला हमारा निकल जाता है। अब इसके बाद हम देखेंगे determination of ACTIVITY, ACTIVITY COEFFICIENT, Gibbs Duhem equation से नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। ACTIVITY का परिभाषा क्या है, उसका मेन बेसिक, अ, मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट क्या है, अ, समझेंगे, समझ लिए हैं। आई होप कि आपको समझ में आया होगा, अ, क्या है और आपके लिए यूज़फुल हुआ होगा। ये Semester Exams के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बस यही था इस टॉपिक का एनालिसिस। आगे के टॉपिक्स देखने के लिए प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, like share and subscribe to my channel and thank you so much for watching.